प्रश्न आया है कि जैसे कि आपने कहा कि जीवन खुद एक घाव है, बुद्ध ने भी यही कहा कि जीवन दुख है, फिर ऐसे में संतान उत्पत्ति को हम कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं?
मैं तो नहीं करता, पता नहीं कौन करता है,
आगे वही कह रहे हैं कि कुछ उच्च चेतनाओं ने भी संतान उत्पत्ति क्यों की?
वो जाने भाई। हम्म, शायद इस पहाड़ी को पता हो, इससे पूछ लो, इसे करनी है। किसी ने संतान क्यों पैदा की है तो वही बताए जो करने वाला हो। न मैंने की है ना मुझे करनी है, तो मैं क्या बताऊं। मेरे पास न करने का भी कोई कारण नहीं था। कोई, कोई ख्याल आ रहा हो, आप उस ख्याल पे अमल ना करें तो आप बता पाएंगे ना कि किस कारण से तुमने नहीं पैदा करे। अरे मुझे कभी विचार ही नहीं आया भाई। कोई पूछे कि आप वो फलाने अंधे कुएं में आज तक क्यों नहीं गिरे, तो मैं जवाब क्या दूं? क्योंकि मुझे ऐसा कोई ख्याल नहीं आया आज तक। हम्म, पड़ोस के घर की छत पर वो सुनहरी बिल्ली घूम रही है, Acharya जी आप उसको कभी पकड़ करके अपने बेडरूम में क्यों नहीं ले आए? क्योंकि मुझे ऐसा विचार ही नहीं आया। मेरे पास जिंदगी में करने को कुछ है और मेरी जिंदगी उससे पूरी तरह भरी हुई है, और मेरे पास जो करने को है उससे मुझे सुख मिले दुख मिले, मैं उसे जानता हूं सही है। तो मेरे पास ये सब करने करना विचार है ना समय है कि किसी को पकड़ो, उसको गर्भवती बनाओ, फिर उसको जाके अस्पताल में भर्ती कराओ, उसकी भी हालत खराब, तुम्हारी भी खराब। भैया मैं, मैं ये सब इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि आप बच्चे ना पैदा करें, आप करिए शौक से, पर मुझे ये सब कार्यक्रम कभी बहुत रोचक लगा नहीं। How exciting, पोतड़े बदल रहे, किसी स्त्री की जिंदगी को ही डायपर बना दो, वो बेचारी वैसे ही देह प्रधान जिंदगी जीती है, तुम उसको पूरा ही देह बना दो, ये सब मुझे बहुत रुचिकर लगा नहीं कभी। तो मैंने, अब रही बात कुछ और, पता नहीं जिन भी आपने कहा ऊंची चेतना के लोग जिन्होंने बच्चे पैदा करे थे, कर दिए होंगे, बहुत कुछ हो जाता है। आदमी आदमी है बेचारा, क्या करेगा। लोग अलग होते हैं, समय स्थितियां सब अलग अलग होते हैं, लेकिन कम से कम आज के समय में आप अगर किसी ऊंची चेतना के आदमी को, तथाकथित ऊंची चेतना के आदमी को बच्चे पैदा करने के कार्यक्रम में लगा देखें तो थोड़ा सतर्क हो जाइएगा, उसकी चेतना को दोबारा नापिएगा इंची टेप लेकर के, कितनी ऊंची है। अब प्रतिप्रश्न आएगा, Acharya जी ऐसे तो फिर दुनिया का वजूद ही मिट जाएगा ना। मत मिटने दो भाई दुनिया का वजूद, तुम बचा लो। तुम्हारे कंधों पर और शरीर के बाकी अंगों पर ईश्वर ने बड़ी जिम्मेदारी छोड़ी है। तुम पैदा ही इसीलिए किए गए हो कि दुनिया का वजूद बचाओ। मुझे माफ करो और उन लोगों को माफ करो जो बेचारे थोड़े कमजोर हैं और दुनिया का वजूद नहीं बचा पाएंगे। तुम में है ताकत कतई सांड जैसी, तुम मेहनत करके दिखाओ सांड वाली और दुनिया का वजूद बचाओ, क्योंकि यही आता है। और भी आते हैं, कहते हैं आप ही जैसे लोगों के कारण हिंदुओं की तादाद घटती जा रही है। भाई तादाद से नहीं होता, 110 करोड़ हो और कितनी तादाद बढ़ाओगे? और जो तुमको 110 करोड़ होके नहीं मिला वो 150 करोड़ होके कैसे मिल जाएगा? दुनिया में यहूदी कितने हैं और बोलबाला है उनका, तादाद से बोलबाला है। इजराइल कितना बड़ा देश है, तुम्हारे दो जिलों के बराबर। बात तादाद की है, संख्या की है, जनसंख्या की है, विस्तार की है, बात गहराई की है, बात शक्ति की है। लेकिन तुम जानवरों की तरह गिनती गिनने में लगे हो। कह रहे ढाई सौ करोड़ ईसाई है, दो सौ करोड़ मुसलमान है, हिंदू एक सौ दस करोड़ ही है, हमें फैलना होगा। क्या मूर्खों वाली बातें कर रहे हो? ये बुद्धि का युग है, विज्ञान का युग है। तुम क्या करना चाहते हो? तुम लड़ाई करना चाहते हो? दस लाख की सेना को एक मिसाइल मिटा देगी, संख्या से क्या करोगे?
बुद्धि बढ़ाओ, शक्ति बढ़ाओ, गहराई बढ़ाओ जीवन में, इसमें बल है। बच्चे बढ़ाने में बल नहीं है। कुछ समझ में आ रही है बात? मैं नहीं कह रहा हूँ कि अपनी जनसंख्या मिटा दो, कुतर्क मत करना फालतू के। मैं तुमको बस ये बता रहा हूँ कि जीवन में किस काम की वरीयता क्या होनी चाहिए। गहराई पहले आती है, विस्तार बाद में आता है। एक बुद्धिमान सौ मूर्खों पर भारी पड़ता है। हम्म? कितने थे ब्रिटिश जब उन्होंने तुम्हारे पूरे अखंड भारत को जीत लिया, बताना? संख्या बल से जीता था। वो छोटे छोटे द्वीप मेनलैंड यूरोप के भी पश्चिम में, वहाँ से चल रही है सेना। तब जब न बिजली है, न तकनीक है, वहाँ से वो आ रहे हैं। सोचो पहले तो आए कैसे होंगे, कहाँ से आ रहे हैं, सोच रहे हो कहाँ से आ रहे हैं? वहाँ से आ रहे हैं और तुम्हारा इतना विशाल देश जीत ले जा रहे हैं। ये ये संख्या से हुआ था। कुछ सीखो, इतिहास से कुछ सीखो, ज्ञान बढ़ाओ, गहराई बढ़ाओ, समझदारी बढ़ाओ। धन भी आ जाता है ज्ञान के पीछे पीछे, इनको बढ़ाओ। पशुओं की तरह क्या बच्चे पैदा करना, देखा है ना जानवर कितने बच्चे पैदा करते हैं। हम पशु नहीं हैं, हम मनुष्य हैं। हमारी पहचान हमारी चेतना है, देह हमारी पहचान नहीं है। आपके एक औलाद हो, ज्ञानवान, बुद्धिमान, बलवान, वो पाँच कपूतों पे भारी पड़नी है। एक बच्चा हो, लड़की लड़का कोई भी, उसमें शील, संयम, मर्यादा, बल, प्रज्ञा विकसित करो।
लाइन मत लगा दो। चिंटू, मिंटू, पिंटू, सिंटू, हिंटू, लंटू, झंटू, क्या है ये? और जितने पैदा करें उन सबका अभाग। न तुम उन्हें ध्यान दे सकते, न शिक्षा दे सकते, न पोषण दे सकते, न सार्थक जीवन दे सकते, पैदावार करे जा रहे हो। किसी को घाव दे करके, मार करके, किसी पर अत्याचार करके उसकी ज़िंदगी ख़राब करना अपराध होता है ना? वैसे ही किसी को पैदा कर दिया तुमने और पैदा करके तुम उसको व्यर्थ जीवन दे रहे हो, ये महा अपराध हुआ ना? पैदा करने से पहले पांच बार सोचा करो। मैं पैदा करने के विरुद्ध नहीं हूँ, मैं बच्चे को गलत जीवन देने के विरुद्ध हूँ।